नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने इस चैनल के एक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, ये जो वीडियो है it is regarding a very common question जो हमसे पूछा जा रहा है। अब इस क्वेश्चन का एक्चुअली फॉर्मेट बदल गया, ठीक है। पहले हमसे इनिशियली पूछा जाता था जब हमको प्रैक्टिस में लोग देखते थे, सर आपने MD क्यों नहीं किया, क्या आपने MD क्यों नहीं करा, आपने MD क्यों नहीं करा। फिर उसके बाद इसका फॉर्मेट चेंज हुआ। अब हमसे सवाल किया जा रहा है खास करके मेरे सीनियर हो जाने के बाद पिछले लगभग साढ़े सात आठ साल से मैं बहुत फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछ पूछा जो जाता है मुझसे, खासकर जूनियर डॉक्टर्स के द्वारा, न्यूली बिल्ड BHMS स्टूडेंट्स और BHMS डॉक्टर्स के द्वारा कि सर क्या हमें MD करना चाहिए, क्या हमको MD करना नेसेसरी है, MD करने के क्या फायदे हैं, क्या MD करने का कोई फायदा प्रैक्टिकल ग्राउंड पे, मोनेटाइजेबल ग्राउंड के ऊपर क्या हमको मिलेगा, क्या हम अगर MD कर लेंगे तो क्या हमारी हमको किस तरह से फायदा हो सकता है, फाइनेंशियली हमको MD करने का क्या फायदा होगा। तो दोस्तों आज मैं उसी के बारे में जवाब देने वाला हूं। कई बच्चों को एक जो मतलब बहुत ज्यादा BHMS सिनेरियो और BHMS फील्ड से और खासकर होम्योपैथी का इंडिया के अंदर जो अस्तित्व है उससे बहुत अच्छी तरह से जो लोग नहीं है अवगत, तो दर्शकों उनको एक चीज ये लगती है कि होम्योपैथी के अंदर भी बिल्कुल एमबीबीएस जैसा ही सिनेरियो होगा। What is the scenario in the MBBS या फिर अलाइड सब्जेक्ट की फील्ड के अंदर, एमबीबीएस फील्ड के अंदर, कि उसने एमबीबीएस करा और एमबीबीएस करने के बाद this is the known truth कि उसको MD करना ही है। या तो वो MD करेगा या वो एमएस करेगा या वो डीसीएच करेगा या एमसीएच करेगा, मतलब कोई ना कोई पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी ही चाहिए। तो जो लोग होम्योपैथी का भारत के अंदर बहुत अच्छे से जिनको अस्तित्व नहीं पता है, वो मोटा मोटा ये सोच के चलते हैं कि अगर हमने BHMS करा है तो हमको MD करना ही है। तो अब इस वीडियो में मैं वही चीज, उस सवाल का जवाब ही देने वाला हूं कि क्या होम्योपैथी के बाद MD करने के फायदे होंगे। तो दोस्तों जवाब बड़ा सीधा सा है, इसके फायदे होंगे भी और नहीं भी। अब हम चर्चा करते हैं किनको होंगे और किनको नहीं होंगे। सबसे पहली चीज, वो लोग जो MD इस उम्मीद में कर रहे थे, और ये वही लोग हैं जिनने अभी BHMS भी नहीं करा है, अभी ये अपना कैरियर प्लान कर रहे हैं कि मैं BHMS करूंगा फिर मैं MD करूंगा। तो इनको क्या लग रहा है कि मैं जितना हायर रैंक की डिग्री इस देश के अंदर लूंगा मेरे को उतना अच्छा मेरा नॉलेज होगा। दोस्तों डिग्री का होना कतई इस बात का सत्यापन नहीं करता है, वेरिफिकेशन नहीं करता है कि आपको नॉलेज होगा ही इस लेवल का। अगर आप MD कर रहे हो BHMS के बाद सिर्फ नॉलेज पाने के लिए, तो आपसे ज्यादा बेवकूफ कोई नहीं होगा, क्योंकि ना BHMS में पढ़ाया जाता है। आप लोगों में से लाखों लोग देख रहे होंगे जो BHMS हैं, जिनने BHMS किया है, और मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूं कि आपको कितना पढ़ाया गया BHMS। तो दोस्तों जो ग्रेजुएशन के अंदर हमें ऐसी बातें जानने वाले थे bhms के दौरान, जो हमारे लिए जानना बहुत जरूरी था और जिसका हमको का और खा और ग नहीं पता, हमको वो तक नहीं पढ़ाया गया। आप लोग सब जानते हैं, देखिए नाम के लिए क्लासेस चलना, नाम के लिए ये पढ़ा दिया, नाम के लिए ऑर्गेनन पढ़ा दी, वो नहीं है पढ़ाई। अगर इस देश के अंदर किसी इंस्टीट्यूट के अंदर पढ़ाई होती है रियली रियलिस्टिक लेवल पे bhms की, तो वो है कलकत्ता का नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ homoeopathy. सिर्फ इकलौता यही और कुछ महाराष्ट्र के ऐसे बड़े इंस्टीट्यूट है जहां पे पढ़ाया जाता है। बाकी आप ये मान के चलिए दोस्तों कि जिस मंझोले या निम्न स्तर के कॉलेज से हम में से ज्यादातर इंक्लूडिंग मी हमने bhms करा है, हमको नहीं पढ़ाया गया। तो जब आपको ऐसी स्टेज में पढ़ाने वाले ने नहीं पढ़ाया, जब आपको पढ़ाना जरूरी था, आपके लिए एनाटॉमी नहीं थी, फिजियोलॉजी नहीं थी, आपके लिए होम्योपैथी नहीं थी, आपके लिए मटेरिया मेडिका नहीं थी, ऑर्गेनन नहीं थी, फिलोसफी नया था सब आपके लिए, आपको पता होना चाहिए था। दोस्तों जब हमको नहीं पढ़ाया गया तो आप MD में क्या उम्मीद कर रहे हैं कि MD में आपको पढ़ाएगा? क्योंकि MD में वो लोग ये अज्यूम करते हैं आप bhms डॉक्टर हो, आपने पूरा साढ़े पांच साल की डिग्री का कोर्स करा हुआ है और MD आप तुरंत तो चले नहीं गए थे करने, आपने दो या ढाई साल कहीं ना कहीं तो झक मराई होगी या तो कहीं अपनी खुद की प्रैक्टिस करी होगी या अस्पतालों में एज ए सुपरवाइजर काम करा होगा। तो दोस्तों कुल मिला के बात यही है कि इस बात की बिल्कुल भी गारंटी नहीं है दोस्तों कि अगर आप इस उम्मीद के अंदर, आप इस उम्मीद के वजह से MD कर रहे हो कि आपको नॉलेज बढ़ जाएगा, तो आप गलत हो। आपको नहीं करने की जरूरत है, आपको सिर्फ नॉलेज बढ़ाने के लिए MD करने की आवश्यकता नहीं है। अब दूसरा कोटा आएगा लोगों का जो MD सिर्फ इसलिए करना चाहते हैं कि मैं ज्यादा क्वालिफाइड हो जाऊंगा तो मेरी समाज में वट ज्यादा होगी, मेरा पेशेंट। दोस्तों ये भी गलत है, ये bhms में बिल्कुल गलत है। हाँ आप एमबीबीएस होते तो मैं ये जरूर मानता कि you are doing the career का आप सुसाइड पॉइंट के ऊपर हो अगर आप एमबीबीएस के बाद MD नहीं कर रहे हो। कहने का मतलब आपने एमबीबीएस करा, अब आप MD करने के इच्छुक नहीं हो, तो मैं ये कहूंगा कि आप अपने कैरियर का सुसाइड कर रहे हो, आप आत्महत्या कर रहे हो, आपका कैरियर खत्म हो जाएगा अगर आपने एमबीबीएस के बाद MD नहीं करा। MD तो छोड़िए, अगर आपने प्लेन एमबीबीएस रहे तो आपसे बुरी गत किसी की नहीं होगी। तो एमबीबीएस के बाद MD करना इज मैंडेटरी, आप ये समझो वो जरूरी है, उसके बिना आपका काम नहीं चलेगा, आपकी कोई इज्जत नहीं होगी। पर दोस्तों bhms में ऐसा नहीं है। bhms के अंदर bhms in itself is very sufficient, क्योंकि हमारे bhms होने के बाद, मैं देखिए सुपरवाइजरों की बात नहीं कर रहा, मैं उन सबकी बात नहीं कर रहा जिनको हैनीमैन ने ऑर्गेनन के फुटनोट में गाली दिया, जो एलोपैथिक प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो आज की डेट के अंदर एलोपैथी प्रैक्टिस करने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक में एप्लीकेशन डाल के एक समाज और संगठन, होम्योपैथिक संगठन बना के बैठे, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो चपरासीगिरी, जो सुपरवाइजर की नौकरी कर रहे हैं अस्पतालों के अंदर आठ घंटे बारह घंटे, मैं उनकी भी बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूं उन लोगों की जो जेन्युइनली होम्योपैथी के एडवांटेजेस समझते हैं और एज ए होम्योपैथ प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मैं सिर्फ उनके बारे में बात कर रहा हूं। तो bhms में ऐसा जरूरी नहीं है कि एमबीबीएस में जरूरी है, आपने एमबीबीएस किया आपको MD करना नहीं तो आप खत्म हो, बर्बाद हो जाओगे। bhms में नहीं है, क्योंकि दोस्तों bhms के बाद सिर्फ और सिर्फ हमारा हुनर बोलता है। अगर मेरे पास हुनर है, अगर मैं जानता हूं होम्योपैथी मैंने दिल से पढ़ी है, मैंने क्लिनिकल होम्योपैथी दिल से पढ़ी है, मैंने सारे अलाइड सब्जेक्ट बहुत मन लगा के पढ़े हैं, मेरा इंटरेस्ट था एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी के अंदर, प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन के अंदर, सर्जरी के अंदर, मेरा इंटरेस्ट था मटेरिया मेडिका को पढ़ने में, मेरा इंटरेस्ट था मेडिसिन को अलग अलग एस्पेक्ट से पढ़ने में। तो अगर ऐसा कुछ मेरे इंटरेस्ट थे दोस्तों, तो मैं इतना अच्छा होम्योपैथ बनूंगा कि bhms के बाद बस एक चीज बोलती है, आपका हुनर। अगर आपके अंदर हुनर है तो आपको कोई भी md मेडिसिन की डिग्री की जरूरत नहीं है। और मैं ऐसे लोगों को जानता हूं और उनकी तादाद दसियों से ज्यादा है, मतलब उनकी तादाद दसियों मतलब इंटू टेन की बात कर रहा हूं, उनकी तादाद होगी पचास, साठ, सत्तर, अस्सी ऐसे लोगों को जानता हूं md कर करके बैठे हैं, md कर लिया फिर भी कुत्ते की नौकरी कर रहे हैं एक होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज के अंदर, दस से लेकर साढ़े चार बजे तक सिर्फ वो कुर्सी तोड़ने की नौकरी कर रहा है, वो सिर्फ बैठा रहता है, कोई काम नहीं करता, ठीक है, और वो कोई लाइफ नहीं है। मैं टू बी वेरी फ्रैंक मैं ये बात बता रहा हूँ। तो मैं ऐसे अस्सी नब्बे लोगों को जानता हूँ जिनने md करा है और उनका कोई भी फ्यूचर नहीं दिख रहा मुझे आज की डेट, ठीक है। तो अगर आप में हुनर है तो आप प्लेन bhms पे कमा जाओगे, अगर आप में हुनर नहीं है तो आप तीन बार md कर लो, चार सब्जेक्ट में md कर लो, md के बाद इंडिया में पीएचडी एमफिल लॉन्च होगा, आप वो कर लो। अगर आप में हुनर नहीं है तो आपका खत्म कैरियर। तो अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो md सिर्फ इस नेसेसिटी के चलते करना चाहता है कि एमबीबीएस के बाद md करना जरूरी है, वैसे ही शायद bhms के बाद है, तो आप गलत हो, कोई md करने की जरूरत नहीं है। अगर कोई इस उम्मीद में md कर रहा है कि आपका नॉलेज का लेवल बढ़ेगा, आपको बहुत पढ़ाएंगे, आपका जो कमी बेशी bhms में रह गई है वो होम्योपैथी की पूरी पॉलिश md के दौरान हो जाएगा, तो भी आप गलत हो, ठीक है, क्योंकि आपको नहीं पढ़ाया जाएगा। वो लोग जो ये सोच रहे हैं कि md करने से मेरे कैरियर के अंदर कुछ ऐसे उबाले आएंगे, कुछ उत्थान आएगा, वो लोग भी गलत हैं, क्योंकि अगर आपके अंदर टैलेंट होगा तो सिर्फ bhms आपके लिए बहुत सफिशिएंट है, जो कि मैं हूं आपके सामने बैठा। I am a plain bhms, ठीक है, और ना मेरे को कोई मेरी मंशा है और ना मेरी इच्छा है md करने की। दस लाख की md करूंगा, इससे अच्छा साढ़े सात लाख रुपए लगा के आधे दुनिया का मैं आधे दुनिया का वर्ल्ड टूर करके आना ज्यादा बेटर समझता हूँ rather than doing the MD। तो md आपके कैरियर के अंदर भी कोई चार चांद नहीं लगाएगा अगर आपके अंदर टैलेंट नहीं है। तो फिर सवाल आता है, क्या md बंद कर देनी चाहिए? क्या md के अंदर कोई फ्यूचर नहीं है? क्या md करना बिल्कुल ही बेकार है? बिल्कुल नहीं है साहब ऐसा। md का फ्यूचर इन इंडिया बस एक है कि अगर आप एजुकेशन लाइन में अपना कैरियर बनाना चाहते हो, अगर आप एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर किसी भी ठीक ठाक लेवल के कॉलेज के अंदर पढ़ाना चाहते हो, क्योंकि हमारे यहाँ सब कच्चे पे चल रहा है। Minimum requirement to be assistant professor in the any any bhms college जो है that is the md, कि md से नीचे का कोई व्यक्ति भी वहां पे पढ़ा नहीं सकता, जो कि हम फुलफिल हमारे यहाँ नहीं हो रहा। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपना जो एजुकेशन लाइन के अंदर कैरियर बनाना चाहते हैं, देखिए बच्चों को पढ़ाना जरूरी है, तो वो लोग वाकई में जो टैलेंटेड हैं, जो बहुत अच्छा, जिनके पास नॉलेज है, जिनके पास अलाइड नॉलेज बहुत अच्छा है, जिनके पास मटेरिया मेडिका का एटलीस्ट थ्योरेटिकल नॉलेज बहुत अच्छा है। और अगर आपको लगता है कि आपको अपना कैरियर अगर आप एजुकेशन लाइन में एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर बनाना चाहते हैं, this is the only compulsion and only condition in which you need to do the MD in the homeopathy. Otherwise दोस्तों, एक इकलौती इस कंडीशन को अगर छोड़ दें कि अगर जैसे मैं हूं, I do not want to educate the people in the college, मैं कॉलेज जाके एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर काम नहीं करना चाहता। अभी भी मेरे को कई ऑफर रहते हैं, हमेशा मेरे पास मेरे शहर के कॉलेजेस से ऑफर रहते हैं, पर मैं नहीं करना, मेरे को जाना ही नहीं है, मैं 10 से 5 नहीं बैठ सकता, मेरे पास समय नहीं है इतना, ठीक है। और अभी मैं इतना बड़ा नहीं हुआ कि वो मेरे को 1 घंटे के लेक्चर का पैसा दे और मेरे को 1 घंटे के लिए सम्मान करे कि आप बस 1 घंटे आओ, 1 घंटे लेक्चर दे के चले जाओ। तो जिस दिन वो लोग ये चीज एडमिट करेंगे कि हाँ डॉक्टर ललित आप आओ, 1 घंटे लेक्चर दे के चले जाओ और आप MD भी नहीं हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो दिन बहुत जल्दी आएगा। ये इकलौती कंडीशन है जब मैं कॉलेज में जाके पढ़ाना पसंद करूंगा, अदरवाइज मैं नहीं चाहता कॉलेज में पढ़ाना। तो दोस्तों ऐसे जितने भी लोग हैं जो एजुकेशन लाइन में अपना फ्यूचर नहीं बनाना चाहते, उनके लिए MD बिल्कुल जरूरी नहीं है। वो जितने भी लोग हैं जो क्लिनिकल लाइन के अंदर अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, आपके लिए MD बिल्कुल जरूरी नहीं है। मेरे पेशेंट मेरे पास हमेशा रोते हुए आता है, मेरा पेशेंट मेरा नाम सुन के दूर दूर से, कई मैं 15 साल से काम कर रहा हूँ, पता नहीं कहाँ कहाँ के रेफरेंस लेके मेरे पास आता है। और दोस्तों मेरे 15 साल के कैरियर में आज तक मेरे पेशेंट ने मुझसे मेरी क्वालिफिकेशन के बारे में नहीं पूछा, उसने आज तक मुझसे नहीं पूछा कि सर आप प्लेन BHMS हो कि आप MD हो। तो जो बीमार आदमी एक, एक क्लिनिक में एक डॉक्टर का नाम सुन के आता है ना, उसको इस बात से कोई सरोकार नहीं रहता कि वो डॉक्टर BHMS है, वो MD है, डबल MD है, या फिर वो डिप्लोमा ही है होम्योपैथी में। एक पेशेंट सिर्फ पेशेंट होता है और वो सिर्फ एक डॉक्टर से मिलने के लिए आता है। तो दोस्तों ये थी वो कंडीशन जिसके अंदर मैंने आपको ये वीडियो के अंदर बताया कि आपके लिए MD करना कतई जरूरी नहीं है। और हमने इस कंडीशन की भी बात करी कि किस कंडीशन में आपको इस देश के अंदर MD करना जरूरी है। वो कंडीशन इकलौती है कि अगर आप एजुकेशन लाइन में जाना चाहते हैं as a assistant professor in any homeopathic medical college. तो दोस्तों एक था छोटा सा वीडियो जिसके अंदर हमने बात करी कि क्या is there any necessity to do the MD after, after BHMS, इसके बारे में हमने चर्चा की। उम्मीद करो वीडियो आपको पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद समय निकाल करके वीडियो को देखने के लिए, चैनल से जुड़ने के लिए। इस हफ्ते में आने वाले वीडियो और हर रविवार को दोपहर में 2:30 बजे होने वाली लाइव स्ट्रीम में आप सबसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।